जिस उम्र में लोग अपना वक्त दोस्तों के साथ घूमने फिरने, गप्पे लड़ाने और सिनेमा देखने में बिता देते हैं, उस उम्र में इस लड़के ने करोड़ों की कंपनी खड़ी कर दी। आप यकीन नहीं कर पाएँगे कि 19 साल के एक लड़के ने अपने दम पर तिहत्तर सौ करोड़ रुपए की कंपनी खड़ी कर दी। जिस एज में आप अपने घर वालों से पॉकेट मनी मांगते हैं, उस उम्र में ये लड़का 1200 करोड़ रुपए कमा रहा है। एक हिट आइडिया ने कैवल्य वोहरा की किस्मत बदल दी। Kaivalya online grocery delivery app Zepto के को फाउंडर हैं। जब वो सिर्फ़ 19 साल के थे, उन्होंने Zepto की शुरुआत की। 19 साल में शुरू कर दी अपनी कंपनी। कैवल्य वोहरा मुंबई के रहने वाले हैं। साल 2001 में जन्मे कैवल्य की शुरुआती पढ़ाई मुंबई में हुई है। कंप्यूटर इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी करने के लिए वह अमेरिका स्थित स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी गए, लेकिन पढ़ाई से ज़्यादा उनका मन स्टार्टअप में लग गया था। कैवल्य ने अपने दोस्त आदित्य पालिचा के साथ मिलकर 17 साल की उम्र में अपना पहला स्टार्टअप शुरू किया। स्टूडेंट के साथ साथ दोनों इंटरप्रेन्योर बन गए थे। उन्होंने अपने स्टार्टअप का नाम गो पूल रखा। पढ़ाई के साथ साथ कंपनी चलाना मुश्किल हो रहा था, इसलिए उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी और वापस मुंबई आ गए। कैसे हुई Zepto की शुरुआत? Zepto शुरू करने का आइडिया भी दोनों को कॉलेज के दौरान ही आया। जब कभी वो कोई सामान ऑर्डर करते थे, उन तक पहुँचने में सामान को कम से कम दो दिन का वक्त लग जाता था। इसी से उन्हें ऐसी कंपनी शुरू करने का आइडिया मिला जो कुछ घंटों में सामान की डिलीवरी कर दे। इसलिए उन्होंने साल 2021 में कोरोना महामारी के दौरान Zepto की शुरुआत की। मुंबई में 1000 कर्मचारियों और डिलीवरी एजेंट्स के साथ इस कंपनी की शुरुआत की गई। एक साल में तिहत्तर सौ करोड़ की कंपनी। Zepto की शुरुआत कोरोना के दौरान हुई, जब लोग घर से निकलने में परहेज करते थे। ये उनके लिए बेहतरीन मौका था। इसका फ़ायदा भी उन्हें मिला। एक ही महीने में उन्होंने 200 मिलियन की कमाई कर ली। एक साल में कंपनी का वैल्यूएशन 900 मिलियन डॉलर यानी तिहत्तर सौ करोड़ के पार पहुँच गया। Zepto के फाउंडर कैवल्य वोहरा का नेटवर्थ 1200 करोड़ रुपए पर पहुँच गया। वो देश के सबसे कम उम्र के अमीर बन चुके थे। हुरुन इंडिया रिच लिस्ट में पहली बार उनका नाम शामिल किया गया। 10 मिनट में डिलीवरी वाला आइडिया। शुरू में Zepto के ज़रिए पहले लोगों तक सामान पहुँचने में 45 मिनट का समय लगता था, लेकिन कैवल्य ने देखा कि जिन लोगों तक सामान जल्दी पहुँच रहा है, वो उनकी सर्विस से ज़्यादा खुश हैं और बार बार ऑर्डर कर रहे हैं। इसी वजह से उन्होंने 10 मिनट में डिलीवरी वाला कॉन्सेप्ट Zepto में भी लगाया। पहले से बाज़ार में मौजूद ब्लिंकिट बिग बाज़ार से सामना करने के लिए Zepto के लिए 10 मिनट में डिलीवरी वाला प्लान ज़रूरी था। इसके बाद क्या था, कंपनी ने कुछ ही महीनों में बम्पर मुनाफा कमाया। पिछले एक साल में उनके वैल्यूएशन में 50 प्रतिशत से ज़्यादा उछाल देखने को मिला। आज Zepto की वैल्यूएशन तिहत्तर सौ करोड़ रुपए पर पहुँच चुकी है। हाल ही में कंपनी ने स्टार्टअप वाई कॉम्बिनेटर और ग्लेड ब्रूक कैपिटल से 60 मिलियन डॉलर की फंडिंग हासिल की। लगातार बढ़ रहा है नेटवर्क। फ़िलहाल Zepto भारत में 10 बड़े शहरों में काम कर रहा है। कंपनी लगातार अपने नेटवर्क का विस्तार कर रही है। कंपनी में 1000 से अधिक कर्मचारी काम करते हैं। कंपनी अपने प्लेटफॉर्म पर 3000 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स की डिलीवरी करता है। अपने क्विक डिलीवरी सर्विस की वजह से कंपनी न केवल बाज़ार में टिकी, बल्कि लगातार मुनाफा कमा रही है।